श्रीलंका के खिलाफ लगातार दसवीं वनडे सीरीज जीतना चाहेगा भारत। पहला मुकाबला जीतने से भारतीय टीम उत्साहित है। तीन वनडे मैचों की सीरीज में श्रीलंका के खिलाफ आज भारतीय टीम वनडे जीतकर दो ज़ीरो की अजय बढ़त बनाना चाहेगी। कप्तान रोहित शर्मा अपने पसंदीदा मैदान में श्रीलंका के खिलाफ टीम इंडिया को लगातार दस और कुल पंद्रहवीं द्विपक्षीय वनडे सीरीज जिताने के इरादे से उतरेंगे। गुवाहाटी में भारत ने शीर्ष क्रम शुभमन गिल और रोहित की अर्धशतकीय पारियों के बाद विराट के शानदार शतक की मदद से श्रीलंका के खिलाफ तीन सौ तिहत्तर रन का स्कोर बनाया था। भारतीय टीम दूसरे मुकाबले में रोहित और विराट सहित अन्य खिलाड़ियों से फिर बड़ी पारियाँ खेलने की उम्मीद करेगी। रोहित को तीन साल से वनडे में शतक का इंतज़ार, ईडन गार्डन का मैदान और श्रीलंका की टीम रोहित को रास आते हैं। रोहित ने इसी मैदान में नवंबर 2014 में श्रीलंका के खिलाफ एक सौ तिहत्तर गेंदों में वनडे की विश्व रिकॉर्ड दो सौ चौंसठ रन की पारी खेली थी। उस मैच में भारत ने श्रीलंका के खिलाफ 404 रन का स्कोर बनाकर एक सौ तिरपन रन की जीत दर्ज की थी। बांग्लादेश के खिलाफ दिसंबर में दूसरे वनडे में लगी चोट से ठीक होकर लौटे रोहित ने गुवाहाटी में सड़सठ गेंदों में तिरासी रन की अच्छी पारी खेली। रोहित ने पिछले तीन वर्ष से वनडे में कोई शतक नहीं लगाया है। उन्होंने 19 जनवरी 2020 को बेंगलोर में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 119 रन की शतकीय पारी खेली थी। इसके बाद वह बारह मुकाबले खेल चुके हैं, जिनमें उनके बल्ले से चार अर्धशतक ज़रूर बने हैं, लेकिन कोई सैकड़ा नहीं निकला। बृहस्पतिवार को भी क्रिकेट प्रशंसक रोहित से आकर्षण पारी खेलने की उम्मीद लगाकर बैठे होंगे। श्रेयस और राहुल से भी रहेगी अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद। पहले वनडे में रोहित और गिल से मिली अच्छी शुरुआत के बाद विराट कोहली ने श्रेयस अय्यर के साथ 40 और के राहुल के साथ 90 रन की साझेदारियाँ कर बड़ा स्कोर खड़ा किया था। भारतीय टीम मैनेजमेंट विश्व कप को लेकर अभी से टीम को अंतिम आकार देने में जुट गई है। संभावित प्लेइंग इलेवन में रोहित शर्मा, कप्तान हार्दिक पांड्या, उप कप्तान शुभमन गिल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, के राहुल, विकेट कीपर युजवेंद्र चहल, अक्षर पटेल, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज, उमरान मलिक। और श्रीलंका में दासुन शनाका कप्तान, कुशल मेंडिस उप कप्तान, पाथुम निशांका, अविष्का फर्नांडो, चरित असलंका, धनंजय डिसिल्वा, वानिंदु हसरंगा, चमिका करुणारत्ने, कसुन रजिता, दुनित वेलालगे, दिलशान मधुशंका, लाहिरू कुमारा। टीम इस प्रकार है: रोहित शर्मा, हार्दिक पांड्या, शुभमन गिल, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, श्रेयस अय्यर, के राहुल, ईशान किशन, वॉशिंगटन सुंदर, युजवेंद्र चहल, कुलदीप यादव, अक्षर पटेल, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज, उमरान मलिक और अर्शदीप सिंह।